Hello friends, welcome to Quant Study. आज का हमारा चैप्टर है ANALOGY. ANALOGY जो है वो रीजनिंग सेक्शन का एक पार्ट है और इसका आज हम करने जा रहे हैं पार्ट वन। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। ये रहे डायरेक्ट लिंक्स आपकी स्क्रीन पर। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। सबसे पहले आज के चैप्टर में आपको मैं इंट्रोड्यूस कर दूं कि ANALOGY होती क्या है। देखिए, ANALOGY चैप्टर में हम पढ़ेंगे रिलेशनशिप्स को फाइंड करना। ये रिलेशनशिप ब्लड रिलेशन वाले रिलेशनशिप से बिल्कुल अलग है। ये कोई भाई बहन या सास बहू ऐसे रिलेशनशिप्स नहीं है। इसमें दो या दो से ज़्यादा ऑब्जेक्ट्स के बीच रिलेशनशिप बताया होगा और उस रिलेशनशिप के बेस पे हमें क्वेश्चन दिया होगा, जिस उसी पैटर्न पे हमें उस क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा। अब इसमें रिलेशनशिप्स कैसे हो सकते हैं? रिलेशनशिप्स कुछ किस किसी भी तरीके के आ सकते हैं। मैं कुछ एग्जांपल्स दे देता हूँ, जैसे इंस्ट्रूमेंट और उसके मेयरमेंट में रिलेशनशिप आ सकता है। जैसे कि एग्जांपल में दिख रहा है कि ओडोमीटर जो है स्पीड को मेयर करता है, तो थर्मोमीटर किसको मेयर करता होगा? आपके पास चार ऑप्शन होंगे और उसमें से एक ऑप्शन होगा जिस जिसको थर्मोमीटर मेयर करता होगा। तो ओडोमीटर अगर स्पीड को मेयर करता है तो थर्मोमीटर मेयर करता है टेम्परेचर को, तो इसका आंसर आ जाएगा टेम्परेचर। वैसे ही कुछ और मैंने आपको यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट्स बताए हैं और ये किस चीज़ को मेयर करते हैं उसके बारे में भी बताया है। सीज्मोग्राफ जो है वो अर्थक्वेक को मेयर करता है, हाइग्रोमीटर ह्यूमिडिटी को करता है और बैरोमीटर प्रेशर को मेयर करता है। सो, ऐसे बहुत से इंस्ट्रूमेंट हैं सो जो बहुत सी चीज़ों को मेयर करते हैं। हर इंस्ट्रूमेंट को बताना पॉसिबल नहीं है, पर आप जैसे जैसे इसकी इस चैप्टर की प्रैक्टिस करते जाओगे आपको वो चीज़ें अपने आप याद होती जाएंगी, कौन सी चीज़ किसको मेयर करती है। ठीक है, नेक्स्ट एग्जांपल आ गई क्वांटिटी और उनके यूनिट्स के बीच में, यानी कि करंट जो है उसको अगर हम एम्पेयर्स में मेयर करते हैं तो वोल्टेज को किस चीज़ में मेयर किया जा सकता है। वैसे ही आपके पास चार ऑप्शन होंगे और उनमें से कोई एक ऑप्शन होगा जिसमें वोल्टेज को मेयर किया जा सकता होगा। तो करंट को एम्पेयर्स में मेयर करते हैं तो वोल्टेज को मेयर करते हैं हम वोल्ट्स में। वैसे ही कुछ और क्वांटिटीज़ हैं और उनके यूनिट्स क्या हैं जिसमें उसको हम मेयर करते हैं। जैसे फोर्स को करते हैं न्यूटन में, पावर को करते हैं वॉट में, स्पीड को हम मेयर करते हैं मीटर पर सेकंड या फिर किलोमीटर पर आवर में। वैसे ही साउंड को हम मेयर करते हैं डेसिबल्स में। अब थर्ड आता है एग्जांपल इंडिविजुअल और उसके ग्रुप की, यानी एक अगर एक एक चीज़ होगी तो उसको हम क्या कहेंगे और अगर वो बंच में होगी, ग्रुप में होगी तो उसको क्या कहेंगे। जैसे एक सिंगल फूल को हम कहते हैं फ्लावर और वही फूल अगर ग्रुप में होंगे तो हम उनको कहेंगे बुके। ठीक है, वैसे ही अगर एक मवेशी होगा तो उसको हम कहेंगे कैटल और वही अगर ग्रुप में होंगे तो उनको हम कहेंगे हर्ड, हर्ड यानी झुंड। ठीक है, वैसे ही एक भेड़ को कहेंगे हम शीप और अगर उनका ग्रुप होगा तो उसको हम कहेंगे फ्लॉक। वैसे ही अगर एक गायक है तो उसको हम कहेंगे सिंगर और वही उनका अगर ग्रुप है तो उसको हम कहेंगे कोरस। ठीक है, एक पत्ता है तो उसको हम कहेंगे लोफ और पत्ते होंगे ढेर सारे तो उनको कहेंगे हम लीव्स। ठीक है, अब आते हैं अगले पे। इसमें नेक्स्ट टाइप का रिलेशनशिप ये भी आ सकता है कि एक एनिमल या उसका यंग वन, उसका बच्चा, उसको क्या कहते हैं, उनके भी रिलेशनशिप आ सकता है। जैसे अडल्ट घोड़े को हम कहते हैं हॉर्स, तो उसके बच्चे को क्या कहते हैं, पोनी। वैसे ही अडल्ट भेड़ को कहते हैं हम शीप, और उसके बच्चे को क्या कहेंगे हम, लैम्ब। तो ये रहे कुछ जीव और उनके बच्चे। इंसेक्ट होता है एडल्ट और लार्वा होता है जब वो बच्चा होता है। शेर को कहते हैं हम लॉयन और उसके बच्चे को कहते हैं हम कब। वैसे ही बत्तख को कहते हैं हम डक और उसके बच्चे को कहते हैं हम डकलिंग। अब एक इंडिविजुअल और वो किस क्लास को बिलोंग करता है ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। जैसे रैट, एक रैट चूहे को कहते हैं हम रोडेंट, तो बटरफ्लाई को हम क्या कहेंगे, बटरफ्लाई की क्या क्लास होगी, इंसेक्ट की, ठीक है। वैसे ही ऑस्ट्रिच एक बर्ड है, वेल एक मैमल है, लिजर्ड एक रेप्टाइल है। वेल कहने में एक मछली है, पर याद रखना वेल एक फ़िश की कैटेगरी में नहीं आएगी, वेल एक मैमल की कैटेगरी में आएगी। नेक्स्ट चीज़ मेल फीमेल का भी रिलेशन पूछ सकते हैं। जैसे डॉग अगर मेल है तो फीमेल का क्या होगा उसका, बिच। मैन अगर मेल है तो फीमेल क्या होगा उसका, वुमेन। ये रहे कुछ मेल और उनके फीमेल पार्ट। जैसे मुर्गी को कहते हैं हम कॉक, तो मुर्गी को कहेंगे हम हैन। गाय को अगर हम कऊ कहते हैं तो मेल उसका आता है बैल, तो उसको हम कहते हैं बुल। वैसे ही अगर घोड़ा उसको हम हॉर्स कहते हैं तो घोड़ी को हम कहेंगे मेयर। अब ये नो टाइप्स हैं ANALOGY की, हम एक एक करके हर ANALOGY को करेंगे, ठीक है। सबसे पहला आता है कंप्लीटिंग द ANALOGY पेयर, यानी एक पेयर हमें दिया होगा उसी के पैटर्न से हमें दूसरा पेयर फाइंड करना होगा। तो यहाँ पे हमें बताया है कि टोबैको जो है वो नर्व्स को डैमेज करता है, तो अल्कोहल किसको डैमेज करेगा, अल्कोहल होगी दारू, शराब, तो अल्कोहल डैमेज करता है लीवर को। तो हमारे इस पेयर का आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर आ गया लीवर। नेक्स्ट चीज़ है कि भाई चौक से हम लिखते हैं बोर्ड पे, तो पेन से हम किस पे लिख सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास चार ऑप्शन है, इसमें से देखिए हम पेन से किस चीज़ पर लिखते हैं। तो क्लियरली हम पेन से लिखते हैं पेपर पर, तो हमारा आंसर आ जाएगा पेपर। टाइप टू आ गई सिंपल ANALOGY, यानी जैसे अभी हमने पिछली ANALOGY की वही ANALOGY आपको सेंटेंस की फॉर्म में दी होगी। तो इधर लिखा है कि if tobacco is related to nerves, alcohol is related to, तो मैंने आपको पहले ही बताया लीवर आएगा इसका आंसर, क्योंकि टोबैको जो है वो नर्व्स को डैमेज करती है, अल्कोहल जो है वो लीवर को डैमेज करता है। तो सेकंड आ गया if chalk is related to board then pen is related to, तो इसका आंसर है पेपर। वैसी एग्जांपल है बस सेंटेंस की फॉर्म में, तो इसको हम कहते हैं सिंपल ANALOGY। थर्ड टाइप का आ गया चूजिंग द ANALOGY पेयर, यानी पेयर बनाना है हमें। तो यहाँ दिया है रेसलर और एरिना। एरिना वो जगह होती है जहाँ पे रेसलर्स लड़ाई करते हैं, यानी हमें एक स्पोर्ट्स पर्सन दिया हुआ है और वो किस फील्ड में काम कर रहा है वो दिया हुआ है कि रेसलर है और वो एरिना में लड़ता है। तो पहला ऑप्शन हमारा कह रहा है बैटमैन, यहाँ पे बैटमैन नहीं, यहाँ पे बैट्समैन आना है, तो बैट्समैन जो है वो क्रिकेट खेलता है, पर हमें स्पोर्ट्स की बात नहीं कही जा रही है, हमें कह रही है वो जगह, वो एरिया जहाँ पे वो खेलता है। तो बैट्समैन का रिलेशन क्रिकेट के साथ तब ट्रू होता जब रेसलर का रिलेशन रेसलिंग के साथ दिया होता। तो बैट्समैन का रिलेशन क्रिकेट के साथ गलत ऑप्शन है। नेक्स्ट आता है रेसर गेम, ये तो टोटली आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है। थर्ड ऑप्शन आ गया बैट्समैन पिच, यानी बैट्समैन जो है वो कहाँ बैटिंग करता है, पिच पे। तो ये रिलेशन बिल्कुल ठीक लग रहा है। अगर इसकी जगह बॉलर और पिच होता तो वो भी बिल्कुल सही होता। क्यों? क्योंकि बॉलर भी जो है वो बॉलिंग कराता है पिच पे। तो चौथा ऑप्शन रिंग और हैंड तो टोटली आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी। ये आ गई फोर्थ टाइप की ANALOGY जिसको हम कहते हैं डबल ANALOGY. इसमें आपको रिलेशनशिप दिया हुआ है क्वेश्चन में और दो केसेस दिए होंगे, दोनों केसेस में चार चार ऑप्शन होंगे। आपको पहले केस में से एक ऑप्शन उठाना है और दूसरे केस में से एक ऑप्शन उठाना है, जिनका रिलेशन वैसा ही बनना चाहिए जैसा कि हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो क्वेश्चन में दिया हमें इनर्ट और उसके साथ रिलेशन दिया एक्टिव का। इनर्ट वो चीज़ आ गई जो ज़्यादा रिएक्ट नहीं करती, ज़्यादा एक्टिव नहीं होती, तो उसी का ऑपोजिट उसके साथ रिलेशन दिया हुआ है कि एक्टिव, ठीक है। इनर्ट के साथ रिलेशन दिया उसके ऑपोजिट का विच इज़ एक्टिव. तो हमें केस वन में से एक ऐसा ऑप्शन उठाना है जिसका ऑपोजिट रिलेशन केस टू में दिया हो, ठीक है। तो केस वन में हमारे पास ऑप्शन है स्टैटिक, वाटर, डल और एयर। वाटर और एयर का तो कुछ ऑपोजिट होता ही नहीं है, तो हमें काम करना है सिर्फ स्टैटिक और डल पे। ऑप्शन केस टू में हमारे पास ऑप्शन है स्ट्रॉन्ग, डायनामिक, सॉलिड, स्वीट, ठीक है। तो अब हमें दिख रहा है कि सॉलिड और स्वीट जो हैं वो केस वन के किसी के साथ भी कोई रिलेशनशिप, कोई रिलेशन नहीं बना सकते हैं, ठीक है। तो हम काम करेंगे सिर्फ स्ट्रॉन्ग, डायनामिक केस टू में से और स्टैटिक और डल केस वन में से। तो केस वन का सबसे पहला ऑप्शन लिया हमने स्टैटिक और उसको कंपेयर किया स्ट्रॉन्ग से। तो स्टैटिक और स्ट्रॉन्ग का कोई पेयर नहीं बन रहा। अब आ जाते हैं हम डायनामिक पे, तो स्टैटिक का बिल्कुल ऑपोजिट होता है डायनामिक, तो ये एक ऑप्शन हमें सही लग रहा है। अब आते हैं सी पार्ट डल पे। तो डल का ऑपोजिट स्ट्रॉन्ग हो सकता है? नहीं, स्ट्रॉन्ग होता है कि ताकतवर, तो स्ट्रॉन्ग का ऑपोजिट होता है वीक, डल नहीं होता, ठीक है। तो अब डल को कंपेयर करेंगे हम डायनामिक के साथ। डल का ऑपोजिट डायनामिक होता है? नहीं, डल का ऑपोजिट डायनामिक भी नहीं होता है। तो केस वन में से आया ऑप्शन ए स्टैटिक और केस टू में से ऑप्शन आया क्यू डायनामिक। यही एक जेन्युइन पेयर बन रहा है जो हमारे क्वेश्चन की कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। तो हमारा आंसर आ गया ए क्यू। तो हमारा सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि म्यूजिक बनाने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट यूज़ होता है पियानो। बहुत से इंस्ट्रूमेंट यूज़ होते हैं पर उनमें से एक इंस्ट्रूमेंट है पियानो। तो हमें एक रिलेशन देखना है केस वन और केस टू का जो इसी पैटर्न पे हो, ठीक है। केस वन के हमारे ऑप्शन है इंजन, स्पीड, सॉन्ग और सिंगर, ठीक है। केस टू के हमारे ऑप्शंस हैं vehicle, game, racing and CD. तो आप देखते हैं सबसे पहले स्पीड और रेसिंग दिख रहा है एक पेयर हमें अच्छा, सॉन्ग और सीडी दिख रहा है, सिंगर और सीडी भी दिख रहा है, ठीक है। गेम जो केस टू में जो ऑप्शन क्यू है गेम, ये तो किसी से भी रिलेट नहीं कर रहा, तो ये तो सीधे सीधा कैंसिल हो जाएगा। और एक पेयर हमें इंजन और व्हीकल का भी दिख रहा है। तो सबसे पहले हम ऑप्शन पकड़ लेते हैं केस वन का डी, सिंगर और सीडी। हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि म्यूज़िक बनाने में एक इंस्ट्रूमेंट यूज़ पियानो भी होता है, तो सीडी बनाने में सिंगर क्या इसका कोई रिलेशन बनता नहीं है। हाँ, सिंगर्स गाने गाते हैं और उनकी सीडी में भी उनके गाने सुनाई देते हैं, पर सिंगर जो है वो एक इंस्ट्रूमेंट नहीं है जो सीडी बनाने में काम आता है, इसलिए ये ऑप्शन सही नहीं होगा। अब बात करते हैं सी सॉन्ग और एस सी डी। अब सीडी में गाने आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं, ठीक है, और सीडी में मूवीज़ भी आ सकती हैं, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स भी आ सकते हैं, इमेजेस भी आ सकती है, पर ये सब चीज़ें जो हैं ये सी इंस्ट्रूमेंट नहीं है, ये सीडी बनाने में काम नहीं आते, तो सॉन्ग भी जो होगा वो कैंसिल हो जाएगा। थर्ड, अब आता है option B which is speed. Speed का रिलेश रेसिंग से रिलेशन निकल रहा है, पर बात वही आती है कि रेसिंग जो है एक इवेंट है, एक स्पोर्ट है, स्पीड जो है उस इवेंट में स्पीड जो है रेसिंग करने के काम आती है, पर इंस्ट्रूमेंट नहीं है स्पीड, ठीक है। चौथा, अब हमारे पास एक ही ऑप्शन बचा है, इंजन। तो इंजन का सीधा सीधा रिलेशन आ रहा है व्हीकल से, और ये ऑप्शन कुछ हद तक सही भी बैठ रहा है। क्यों? क्योंकि व्हीकल को बनाने में बहुत से इंस्ट्रूमेंट, बहुत से पार्ट्स लगते हैं और इंजन उसमें से एक पार्ट है। तो हमारा आंसर आ गया ए पी। अब हमारी टाइप फाइव आ गई चूजिंग द सिमिलर वर्ड, ठीक है। इसमें अलग अलग रिलेशंस नहीं होते हैं, इसमें एक ही पेयर दिया हुआ है, एक वो चीज़ों, उन चीज़ों में कुछ सिमिलरिटी होगी, तो चौथा वर्ड हमें उन्हीं सिमिलरिटीज से मैचिंग फाइंड करना है। यहाँ पर आ गया गिटार, सितार और तानपुरा। अब इनमें सिमिलरिटी क्या है कि ये तीनों म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है। तो हम अपने ऑप्शंस देखेंगे। ऑप्शंस हैं ट्रम्पेट, हारमोनियम और वायलिन, जो कि म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट ही हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि ये सिमिलरिटी तो काम हमारे नहीं आई, कुछ और सिमिलरिटी हमें ढूंढनी पड़ेगी। अगर आप ध्यान से देखें तो गिटार, सितार और तानपुरा तीनों म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट्स में स्ट्रिंग होती है। गिटार, सितार, तानपुरा तीनों में स्ट्रिंग होती है ना, जिनको हम बजाते हैं तो धुन निकलती है। तो हमें इस सिमिलरिटी पर ऑप्शन ढूंढना होगा, यानी कौन सा ऑप्शन है जिसमें स्ट्रिंग्स यूज होती हैं, वो एक ही ऑप्शन है, वो है वायलिन, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर आ गया C which is violin. Next आ गया कार, बस, जीप। तो चौथी चीज़ हमें देखनी है। अब कार, बस, जीप तो व्हीकल्स हैं, ठीक है। तो ऑप्शन में हमने देखा, ऑप्शंस में दिए ऑटो, बाइक और ट्रक, जो जो कि व्हीकल्स ही हैं, तो व्हीकल वाली सिमिलरिटी तो काम नहीं आई। अब देखिए कार, बस, जीप जो है चारों फोर व्हीलर हैं, ठीक है। कार में भी चार टायर होते हैं, बस में भी चार टायर होते हैं, जीप में भी चार टायर होते हैं, ठीक है। बस में चार से ज़्यादा टायर भी होते हैं, पर हम एक आइडियल कंडीशन लेते हैं, उनको फोर व्हीलर ही कहते हैं, ठीक है।
तो हमने देखा ऑप्शन ऑटो के जो होते हैं तीन टायर होते हैं, बाइक के जो होते हैं दो टायर होते हैं। अब सी, सी ऑप्शन ही है जो हमें चार टायर का ट्रक भी मिलता है, ठीक है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो हमें सिमिलर वर्ड मिला है वो है हमारा सी ऑप्शन ट्रक। और इसी के साथ हमारा ANALOGY PART 1 ख़त्म होता है, जिसमें हमने पहली पांच टाइप्स कंप्लीट कर ली हैं और बाकी की चार टाइप्स हम अगले पार्ट्स में कंप्लीट करेंगे। अगर आपको ये वीडियो समझ आई तो इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you and have a nice day.